हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल kamboz sir पर। I hope कि आप सभी अच्छे होंगे और आपके सामने आ चुके हैं Political Science के मोस्ट इंपॉर्टेंट यानी टॉप 30 क्वेश्चंस की सीरीज। और ये जो क्वेश्चन है इनको आपने बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है, ठीक है। इसमें मैंने आपके सारे क्वेश्चन कवर किए हैं, चाहे वो वेरी शॉर्ट हो, एमसीक्यू टाइप हो, लॉन्ग हो। अ, इससे पहले मैंने आपको एक पेपर भी प्रोवाइड करा दिया है जिसके अंदर मैंने आपको मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन क्वेश्चन दिए थे, ठीक है। इसके अलावा top 30 questions with solution आ चुके हैं, तो अ, इनको आपने बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। तो जिन बच्चों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि अ, हर एक क्वेश्चन को सिलेक्ट करने में आपको पता है कितनी मेहनत लगती है। पुराने क्वेश्चन पेपर ढूंढो, फिर उसमें से क्वेश्चन उठाओ, तो इतना सा आ, आप लोगों ने देखते हुए चैनल को प्यार और सपोर्ट करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके। प्लस अगर आपका कोई भी डाउट हो, कुछ भी आपको पूछना हो, सिंपल आपने हमें Instagram पर मैसेज डाल देना है। Instagram पर आप देखेंगे kamboz sir सर्च करेंगे और आपको हमारी आईडी मिल जाएगी, उस पर आपने अपना जो भी डाउट क्लियर करना होगा वो आप इसलिए पूछ सकते हैं। तो आ, करते हैं क्वेश्चंस को स्टार्ट। पहला क्वेश्चन आप देख रहे हैं, भारतीय संविधान किसने बनाया? तो भारतीय संविधान एक संविधान सभा द्वारा बनाया गया। अगला प्रश्न है, संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई? तो 9 दिसंबर 1946 को। फिर संविधान सभा के लिए सदस्यों की संख्या कितनी निर्धारित की गई थी? तो तीन सौ पिचासी निर्धारित की गई थी, इतना आपने बता देना है। फिर मौलिक अधिकारों को कैसे सुरक्षित किया जाता है? नागरिकों के पूर्ण विकास के लिए मौलिक अधिकार आवश्यक है, ये संविधान द्वारा सुरक्षित किए जाते हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान की संघात्मक की किन्हीं दो विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। पहला है आपका संविधान की सर्वोच्चता और दूसरा है केंद्र व राज्यों में शक्तियों का विभाजन। अगला है, जॉन रॉल्स ने कौन सा सिद्धांत प्रस्तुत किया? तो सुप्रसिद्ध राजनीतिक दार्शनिक जॉन रॉल्स ने न्यायोचित वितरण का सिद्धांत प्रस्तुत किया। अगला है, बॉस्क कहाँ है? बॉस्क स्पेन में स्थित है, यह स्पेन का एक पहाड़ी क्षेत्र है। आत्मनिर्णय का दावा क्या है? आत्मनिर्णय के दावे में राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय समुदाय से मांग आ, मांगा जाता है आ, कि उसके पृथक इकाई या राज्य के दर्जे को मान्यता और कार्यता दी जाए, ठीक है, सार्थकता दी जाए, यहाँ पर आ जाएगा। तो इसको आपने देख लेना है आत्मनिर्णय का दावा। अगला है प्लेटो आ, प्लेटो किसका शिष्य था? तो ये सुकरात के शिष्य थे। द रिपब्लिक किसकी रचना है? द रिपब्लिक प्लेटो की रचना है। आ, उसके बाद आ, चलते हैं नेक्स्ट आपके क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों का समावेश किया गया? तो आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ छिहत्तर में। अगला है, नागरिकों द्वारा अपने प्रतिनिधि चुनने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो निर्वाचन इसका आंसर हो जाएगा। उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन थे जिन्हें कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करने का अवसर प्राप्त हुआ? तो एम हिदायतुल्लाह। अगला हिंद स्वराज किसकी रचना है? आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी। फिर है फ्रीडम फॉर फियर नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ऑंग सान सू की। अगला है, लॉस्की के अधिकार संबंधी विचार उनकी किस कृति में मिलते हैं? The grammar of the politics. Next है आपका, अधिकार कुछ विशेष कार्यों को करने की स्वतंत्रता की उचित मांग है, यह कथन किसका है? तो आंसर हो जाएगा वाइल्ड। फिर अंतर्राष्ट्रीयता के मार्ग का बाधक तत्व है उग्र राष्ट्रवाद।
तो नेक्स्ट आपका क्वेश्चन जो है, संविधान सभा ने विभिन्न देशों के संविधानों से क्या क्या ग्रहण किया, संक्षेप में लिखिए। तो लास्ट में मैं आपको बता दूंगा ये पीडीएफ भी आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, तो चैनल के साथ जरूर जुड़िएगा, पूरी वीडियो आपने अच्छे से देखना है क्योंकि इनमें से कुछ क्वेश्चन आपको नहीं याद करने हैं, ठीक है। और ये जो सारे क्वेश्चन आपके नई ncert बुक के अकॉर्डिंग है, तो इनको आपने जरूर देख लेना है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपके। आ, अगला जो इसमें देखो टोटल आपने देख लिया किस किस से क्या क्या लिया है, वो आपको यहाँ पर कुछ जानकारी दे रखी है। ब्रिटिश संविधान के लिए से लिया गया प्रावधान, फिर आयरलैंड, अमेरिका, फ्रांस, फिर कनाडा, ठीक है। किस देश से क्या क्या लिया गया वो आपको यहाँ पर पूरा डिटेल में दिया गया है, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न पर, भारतीय संविधान कैसे बना, संक्षेप में समझाइए। तो यहाँ पर आपको पूरी जानकारी दे रखी है कैसे आ, मतलब भारत आज़ाद हुआ, फिर उसके बाद क्या क्या किया गया, तो वो सारी डिटेल आपने यहाँ से पढ़ लेनी है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर आपके। अगला प्रश्न है, मौलिक अधिकारों का अर्थ और परिभाषा लिखिए। तो मौलिक अधिकार आप सभी अच्छे से जानते हैं, आ, बाकी उनका आ, जो परिभाषा है वो भी आप यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है, वयस्क मताधिकार से आप क्या समझते हैं? तो सिंपल सा आपने पढ़ क्लास टेंथ में पढ़ लिया था कि अठारह साल की उम्र से जो व्यक्ति वोट डालने का जिसको अधिकार प्राप्त होता है उसको हम वयस्क मताधिकार कहते हैं। बाकी पूरी जानकारी आपको और यहाँ पर अच्छे से दी गई है। अगला है, लोकतंत्र में चुनावों का क्या महत्व है? तो ये तो आप खुद से भी बना करके लिख सकते हैं, बट फिर भी एक बार इसको आप यहाँ से पढ़ लीजिएगा। अगला है, भारत में संसदीय प्रणाली को क्यों अपनाया गया? देखो मैं आपको मेन टॉप 30 क्वेश्चन दे रहा हूँ, बाकी सॉल्यूशन अगर आपके पास है, ऑलरेडी नोट्स बने हुए हैं तो आप वहाँ से पढ़िए, अगर आपके पास नहीं है तो उसका आंसर आप यहाँ से देख सकते हैं। तो यहाँ पर है आ, क्यों अपनाया गया संसदीय प्रणाली, तो इसका पूरा रीजन आपको यहाँ पर दे दिया गया है, आराम से पढ़ेंगे। फिर संघीय मंत्रिपरिषद के महत्व को स्पष्ट कीजिए। तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद अनुच्छेद चौहत्तर के अनुसार राष्ट्रपति को उसके कार्यों के संपादन से सहायता एवं परामर्श देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी जिसका प्रधान प्रधानमंत्री होगा। यहाँ पर पूरी जानकारी दे रखी है, इसको भी आप आराम से पढ़ लेंगे। अगला है, लोकसभा कार्यपालिका को राज्यसभा की तुलना में क्यों कारगर ढंग से नियंत्रण में रख सकती है? तो इसका भी आपको यहाँ पर दे रखा है पॉइंट वाइज बनाकर इसका आंसर, तो टोटल चार है। उसके बाद अगला जो प्रश्न देखना है वो है राज्यसभा की संरचना का वर्णन कीजिए। तो किस तरह से राज्यसभा की संरचना होती है, कैसे बनता है, कितने सदस्य आते हैं, निर्वाचन कैसे होता है, वो आपको यहाँ पर पूरा डिटेल से दिया गया। तो इसको आपने या तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर वीडियो को रोक के पढ़ लेंगे। अगला प्रश्न है, भारतीय न्यायपालिका एकीकृत न्यायपालिका किस प्रकार है? तो यहाँ पर आपको इसके बारे में पढ़ लेना। देखो सारे मोस्ट रिपीटेड और मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन रखेंगे तो उनको आपने अच्छे से तैयार कर लेना है। न्यायपालिका की स्वतंत्रता को बनाए रखने के लिए संविधान के विभिन्न प्रावधान कौन कौन से हैं, ये आपने यहाँ पर बताना है और पॉइंट वाइज आपको यहाँ पर बना करके दिया गया इस क्वेश्चन का आंसर। अगला है, राज्यपाल की विवेकीय शक्तियां समझाइए।
विवेकीय यानी वो खुद से क्या क्या कर सकते हैं वो आपने यहाँ पर पढ़ लेना है, ठीक है। अगला है, भारत में संघीय व्यवस्था का भविष्य किस बात पर निर्भर करता है, संक्षेप में विवेचना कीजिए। तो इसको आपने पढ़ लेना है। क्वेश्चन नंबर 59 है, वैसे तो आपका दस या बारहवां क्वेश्चन होगा शॉर्ट क्वेश्चन में। और उसके बाद अगला प्रश्न है, भारतीय संघवाद के विशिष्ट लक्षणों को आ, की संक्षेप में विवेचना कीजिए। टोटल यहाँ पे आप पाँच पॉइंट है, पाँच में से कोई भी चार आपने याद कर लेने हैं। फिर अगला प्रश्न है, स्वतंत्रता के मार्क्सवादी दृष्टिकोण का संक्षेप में वर्णन कीजिए। तो मार्क्सवादी दृष्टिकोण ये आपने पढ़ भी रखा होगा पहले से, तो उसको भी आप यहाँ से दोबारा देख लेंगे। स्वतंत्रता की नकारात्मक और सकारात्मक अवधारणा में क्या अंतर है? देखो क्वेश्चन आप देखते जाएंगे और फटाफट उसका आंसर वीडियो को रोक करके आप पढ़ लेंगे। लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम पर टिप्पणी कीजिए। लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम किसका था? नेल्सन मंडेला की आत्मकथा थी। तो स्वतंत्रता के लिए लंबी यात्रा, तो क्या था इसमें वो आप पूरा यहाँ से देखेंगे। अगला प्रश्न, स्वराज से आप क्या समझते हैं? तो स्वराज, देखो स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, किन्होंने कहा था ये? आ, आ, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने, तो उन्हीं से रिलेटेड ये आंसर है। फिर समानता का वास्तविक अर्थ लिखिए। समानता का वास्तविक अर्थ लिखना है, तो समानता क्या है वो आपने यहाँ पर बता देना है। अगर आप चाहें तो अपनी तरफ से इसको बना करके भी लिख सकते हैं। उसके बाद अगला प्रश्न है आपका, आर्थिक समानता के किन्हीं पांच तत्वों का उल्लेख कीजिए। यहाँ पर पांच तत्व आपने पढ़ लेने। देखो जैसे पहला है, प्रत्येक व्यक्ति की न्यूनतम भौतिक आवश्यकताओं की पूर्ति होनी चाहिए, जैसे वस्त्र, भोजन तथा आवास आदि की सुविधा है। प्रत्येक व्यक्ति को रोजगार, पर्याप्त मजदूरी तथा विश्राम के लिए पर्याप्त अवकाश प्राप्त होना चाहिए। तो यह है आर्थिक समानता। अगला प्रश्न है, भारत में सामाजिक न्याय के संदर्भ में क्या कदम उठाए गए हैं? तो यहाँ पर देखो अनुच्छेद अड़तीस है, अनुच्छेद उनतालीस है, तो उसमें क्या क्या कदम उठाए गए हैं। फिर तैंतालीस, छियालीस, सैंतालीस, इसमें टोटल आपको बता दिए हैं क्या क्या कदम उठाए गए हैं। अगला प्रश्न है, सामाजिक न्याय दिलाने की दिशा में सरकार ने विकलांगों के लिए क्या कार्य किए हैं? तो विकलांगों के लिए किए गए कार्य वो आपको यहाँ पर दिया गए हैं, जैसे भारतीय पुनर्वास परिषद अधिनियम उन्नीस सौ बयानवे में भी संशोधन करके इसमें दिया गया है। फिर अधिनियम उन्नीस सौ पचानवे, फिर आत्मविमोह, मस्तिष्क पक्षाघात, इन सब को आपने अच्छे से पढ़ लेना है। फिर उसके बाद अगला प्रश्न जो है, किन्हीं चार महत्वपूर्ण सामाजिक अधिकारों का उल्लेख कीजिए। पहला आपका जीवन सुरक्षा का अधिकार, समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, संपत्ति का अधिकार। तो किन्हीं चार पर आपने लिखना था, तो वो चारों आप यहाँ से पढ़ लेंगे। अगला है, किन्हीं चार राजनीतिक अधिकारों का उल्लेख कीजिए। पहला है मतदान का अधिकार, फिर है निर्वाचित होने का अधिकार, सार्वजनिक पद ग्रहण करने का अधिकार, फिर है प्रार्थना पत्र देने का अधिकार। इन चारों अधिकार को भी आपने अच्छे से तैयार करके जाना है। नेक्स्ट उसके बाद मौलिक अधिकार क्या है, मौलिक अधिकारों का महत्व लिखिए। देखो मौलिक अधिकार से पहले तो वे अधिकार जो मानव जीवन के लिए मौलिक तथा आवश्यक है तथा जिन्हें संविधान द्वारा नागरिकों को प्रदान किया जाता है तथा संविधान में प्रदत्त प्रावधानों के अंतर्गत इनकी सुरक्षा की भी व्यवस्था होती है, मौलिक अधिकार कहलाते हैं। तो मौलिक अधिकारों का महत्व क्या है वो आपने यहाँ पर पढ़ना है। अगला प्रश्न है, विश्व नागरिकता की संक्षेप में विवेचना कीजिए। तो यहाँ पर विश्व नागरिकता के बारे में आपने पढ़ना है।
नेहरू जी विश्व नागरिकता के प्रबल समर्थक थे। अपने लास्ट लाइन देख लें तो पूरा आंसर आपने अच्छे से याद कर लेना है। फिर है, भारतीय नागरिकता किन आधारों पर लुप्त हो सकती है, कोई दो प्रकार बताइए। तो उसका आप अच्छे से लिख सकते हैं, जैसे नागरिकता का परित्याग भी, जैसे बहुत लोग हैं कि हम दूसरे देश में जाकर के वहीं पर मतलब नौकरी वगैरह करेंगे या फिर कमाई करेंगे, तो इस कंडीशन में जब आपको वहाँ दूसरे देश की नागरिकता मिल जाती है तब आप अपने आप ही आपकी नागरिकता भारत की ख़त्म हो जाती है। फिर ऐसे अन्य देशों की नागरिकता स्वीकार करने पर, ठीक है। अगला प्रश्न है, वंश, भाषा, धर्म या नस्ल में से कोई भी पूरे विश्व में राष्ट्रवाद के लिए साझा कारण होने का दावा नहीं कर सकता, टिप्पणी कीजिए। तो इसको आपने वीडियो रोक करके पढ़ लेना है या स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। और इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट आपके अगले प्रश्न पर। राष्ट्रवादी भावनाओं को प्रेरित करने वाले कारकों पर सौ उदाहरण प्रकाश डालिए। तो राष्ट्रवादी भावनाओं को प्रेरित करने वाले कारक कारक कौन से हैं? साझा विश्वास, इतिहास, भूक्षेत्र, साझे राजनीतिक आदर्श। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीयता तथा अंतर्राष्ट्रीय के सं, आ, के संबंध को स्पष्ट कीजिए। तो ये पूरा आंसर आपने यहाँ से अच्छे से देख लेना है। गांधी जी के अनुसार नीचे आपको देखने को मिल रहा है, मेरे विचार से राष्ट्रवादी हुए बिना अंतर सॉरी अंतर्राष्ट्रवादी होना असंभव है। अंतर्राष्ट्रीयता तभी संभव हो सकती है जबकि राष्ट्रीयता एक यथार्थ बन जाए। तो विचार आपने जरूर अपने दिमाग ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न है, हमारे लिए राष्ट्रवाद क्यों आवश्यक है? तो देखो, जहाँ तक भारत का संबंध है, राष्ट्रवाद हमारे लिए आवश्यक है। हमारा अस्तित्व ही राष्ट्रीयता पर निर्भर करता है। यह हमारे जीवन मरण का प्रश्न है। यद्यपि अपने सारे दुर्भाग्यों के लिए विदेशियों को जिम्मेदार ठहराना मूर्खता है, फिर भी इससे कोई संदेश नहीं है कि संदेह नहीं है कि अंग्रेजों की लंबी गुलामी ने हमें बहुत सी बुराइयां उत्पन्न कर दी, जिनका वास्तविक उपचार आत्मनिर्णय, भय, कायरता और कपट जैसी बुराइयों को राजनीतिक राष्ट्रीयता ही दूर कर सकती है। तो ये आपने सारे देख लिए हैं टॉप 30 क्वेश्चंस, तो इनको आपने बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है। कोई डाउट, कोई भी क्वेश्चन हो आप आपको, तो वो मैंने आपको बता दिया है कि कहाँ पर आप क्लियर कर सकते हैं अपने डाउट। Instagram पर मैसेज डालना और चैनल को जिन बच्चों ने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है फटाफट सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। अपना प्यार और सपोर्ट चैनल के साथ जरूर बनाए रखिएगा। मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉप 30 क्वेश्चन के साथ। और सभी को शुभकामनाएं हैं, अच्छे से आप लोगों ने Half Yearly exam देना और किसी भी क्वेश्चन को आपने छोड़ना नहीं है। अगर आपको किसी क्वेश्चन का आंसर नहीं आ रहा तो आपने उससे रिलेटेड जो भी समझ में आ रहा है वो आप लिख करके आएंगे। तो अगेन सभी को best wishes for your half yearly exam. मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Much watching for this video.